तो हेलो गाइस, कैसे हो आप लोग? मैं हूं उदित और आज के जो वीडियो कोई नॉर्मल वीडियो नहीं है। आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि क्या चल रहा है यूट्यूब के साथ, मतलब क्या वो मेरे चैनल पे क्या कुछ कर रहा है, मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा। तो वही बात मैं आपके साथ कुछ शेयर करना चाहता हूँ। तो देखो यार, आजकल यूट्यूब, आजकल क्या मतलब जब से मैंने मेरा चैनल स्टार्ट किया है, मैंने वीडियो अपलोड करना स्टार्ट किया, मैंने टोटल मेरी अभी तक ग्यारह वीडियोज़ हैं। उन ग्यारह वीडियोस में यूट्यूब ने कम से कम मुझे चार से पाँच बार copyright claim दे दिया है। भाई एक दो सेकंड के लिए भी गाना कोई सा यूज़ कर लेता हूँ तो उस पर भी copyright claim आ जाता है। अब तुम में से बहुत सारे लोग ये भी बोलेंगे कि
ये चूतिया कॉपीराइट गाना यूज करेगा तो स्ट्राइक तो मिलेगी ना।
तो हाँ भाई ठीक है, मान लिया वो कॉपीराइटेड गाना था जिस पे मुझे क्लेम आ गया। चलो एक काम करता हूँ, तो मैं ढंग से समझाता हूँ। तो ये मेरी रिसेंट वीडियो है और हमेशा की तरह यूट्यूब वालों ने इस पर भी मुझे क्लेम दे दिया है, copyright claim. तो इस पर copyright claim आया, इस पर मैंने एक गाना यूज़ किया था गूज़बम्प्स नाम का, जिस पे मुझे copyright claim आ गया। ठीक है, मानता हूँ गाना कॉपीराइटेड था, मैंने यूज़ किया, मुझे क्लेम आ गया। तो भाई ये क्या है, देखो ये क्या है, इतनी सारी वीडियोस उस गाने पे हैं और आधी से ज़्यादा वीडियोस पर क्लेम ही नहीं है। ठीक है, मानता हूँ दो तीन वीडियोस तो भाई उसकी हुई जिसने ये गाना बनाया, तो उसके तो क्लेम नहीं आएगा। तो बाकी वीडियोस का क्या भाई, उसके अलावा भी बहुत सारी वीडियोस हैं जिनमें क्लेम है ही नहीं। तो यार ये क्या बात होती है यार, मुझे तो यही लगता है कि यार हमारा छोटा चैनल है तो हम पे जो मर्जी आए करते जाओ, स्ट्राइक दे दो, क्लेम दे दो, चैनल ही डिलीट करा दो, ऐसे थोड़ी ना चलेगा यार। तो देखो यार मैं तुम्हें बताता हूँ ये यूट्यूब वाले क्या सोच के कैसे कॉपीराइटेड क्लेम देते हैं।
हाँ तो भाई बताओ आज कितने यूट्यूबर्स की लेनी, ओ सॉरी सॉरी मतलब कितने यूट्यूबर्स को copyright claim देना, जल्दी जल्दी बताओ भाई।
सर आज दो यूट्यूबर ने कॉपीराइट गाना यूज किया है।
अच्छा ठीक है भाई, जल्दी बताओ कौन है वो दो लोग, जल्दी बताओ भाई जल्दी।
सर एक है भड़वा राकेश और एक है Uditbhai.
अरे तुम नाम क्यों बता रही हो, नाम से क्या होता है, सब्सक्राइबर बताओ, सब्सक्राइबर कितने हैं हम फिर बताएंगे, सब्सक्राइबर कितने हैं जल्दी बताओ।
सर भड़वे राकेश के है पच्चीस मिलियन और Uditbhai के है छब्बीस।
छब्बीस क्या, छब्बीस मिलियन?
नहीं सर सिर्फ छब्बीस ही है। ओ सॉरी पच्चीस बचे, एक ने अनसब्सक्राइब कर दिया।
ठीक है भाई, Uditbhai को दे दो copyright claim, Uditbhai को दे दो, हाँ Uditbhai को दे दो, अभी दे दो, जल्दी दे दो, फटाफट दे दो।
पर सर Uditbhai ने सिर्फ एक सेकंड के लिए गाना यूज किया है और भड़वे राकेश ने डेढ़ घंटे के लिए।
ओए मुझे बड़ी करेगी मुझसे, जितना बोला उतना काम कर और नहीं करना है तो चल हट बहन की।
हाँ तो भाई लोग कुछ ऐसा ही करते होंगे ये लोग copyright claim के टाइम पे। खैर सही बात बताऊं तो मुझे इतना कुछ खास फ़र्क नहीं पड़ता copyright claim से, क्योंकि अभी हमारे चैनल की मोनेटाइजेशन ऑन नहीं हुई है, जिससे किसी और को रेवेन्यू नहीं मिलता है, किसी और को क्या हमें भी कुछ नहीं मिलता है, ऐसे ही वीडियो बनाते हैं हम लोग, पर एक दिन ज़रूर होगा। और बस भाई यार जब copyright claim आता है जब बुरा बहुत लगता है, क्योंकि एक दो से तीन मिनट की वीडियो बनाने में भी बहुत मेहनत लगती है और बहुत टाइम लगता है, और जब उस पर copyright claim आ जाता है या फिर कुछ हो जाता है उस वीडियो के साथ तो बहुत बुरा लगता है। बस भाई यही है। और आजकल भाई यूट्यूब का सिस्टम बहुत हिला हुआ है, क्योंकि यार इन लोगों ने कैरी मिनाटी के ओरिजिनल गाने के लिए कैरी मिनाटी को copyright claim दे दिया। भाई क्या ही बोलें, इन सब के सामने तो मेरी प्रॉब्लम तो बहुत छोटी सी है।
तो बस भाई लोग ये वीडियो को यहीं पे ख़त्म करते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर देना। नॉर्मल वीडियोस आती रहेंगी तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा देना। Thanks for watching.
मैं वापस आ गया तू फिर से डरेगा। डिस तेरा फ्लॉप हुआ अब क्या करेगा? मैं पहले से फेमस था शाने, तू क्या मेरा छोटे सीन चेंज करेगा? तू बस बड़ा दिखाना चाहता है, हम जैसे को तू दबाना चाहता है, लेकिन मेरे पास तेरे लिए बहुत सारा सच्चाई है, ऊपर से शब्दों का चाटा है।